हेलो दोस्तो कैसे हैं आप सबी उमीद है आप सब ठीक होंगे कि आप भी उपने फैमिली या दोस्तों के साथ मसुरी घुमने का प्लान बना रहे हैं तो इस वीडियो को लास्त चुरूर देखें इस वीडियो में मसुरी के टॉप टूरिस प्लेसे स के बारे में बताने वाला साल हजारों प्रटक को अपनी और अकर्सित करता है यहां हम आपके लिए मसूरी के पांच भैतरिन चहों की सूची लेकर आए हैं जिने आपको अपनी यात्रा में जरूर सामिल करना चाहिए मसूरी आकर अगर कैमपिटी फॉल का मजा नहीं लिया तो क्या किया जी हां यहां के खुबसूरत जर्ने मसूरी आने वाले प्रटो के लिए सबसे लोग प्रिये इस्थानों में से एक है कैमपिटी फॉल में पानी 40 फीट की उचाई से नीचे गिरता है और 5 धराओं में भी भाजित हो जाता है नमर टू गन हील यह मसूरी का दुसरा सबसे उचाई स्थान है और माल रोड से लगबग 400 फीट की उचाई पर इस्थीत है आप गन हील का लुप्त उठाने के लिए रोबे से भी जा सकते हैं या माल रोड पर कॉड कॉंप्लेट से आदे घंडी की लंबी पैदल यात्रा भी कर सकते हैं गन हील से आप हिमाले की मनोरम दुरुष्य का आनन भी ले सकते हैं मसूरी जिल बहुत खूब सुरत प्रटक स्थलों में से एक है ना पिहार और पिक्निक के लिए ये एक लोग प्रिये इस्थान है आप यहां घंटो स्थांती पुन वाता बरण में आराम कर सकते हैं माल रोड माल रोड मसूरी का दिल है जहां आपको खरीदारी भोजन और मनरंजन के धेरो विकल्प मिल जाएंगे लाल तिब्बा को लाल पहाड़ी भी कहा जाता है ये मसूरी का सबसे उच्चा व्यूपॉइंट मना जाता है औल इंडिया रेडियो और दुरदर्सन के सब भी प्रसारण इस्टेशन यहां इस्थीत है भारती से नतरनात होने के वज़े से यहां जाना प्रतिवन दीत है आप टेलिसकोप के माध्यम से लाल तिब्बा के मनुरम दिश्य का आनन भी ले सकते हैं मसोरी गुमने का सबसे अच्छा समय अप्रेल से जुन और सितमर से अक्टूबर के बीच होता है इन महीनों में मोश्रम सुहाबना होता है और प्रेटेक अराम से गुम सकते हैं अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इस चानल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट जरूर करें